यहां पर जो डिस्रिप्शन दिया है वस्कुलर बंडल का इसको देख के बताना है कि इनमें से कौन सा प्लांट का पार्ट जो है उसमें ऐसा प्रेजेंट हो था वस्कुलर बंडल तो अगर हम देखिए यहां पर 2 और 4 जाइलम दिया हुआ है और रेडियल एरेंज तो रेड है वस्कुलर बंडल होगा वस्कुलर बंडल हुआ है सबस्कुल यहां पर जैसे यह जो है यहां पर बाहर की तरफ के यह जो है यह एपिडर्मिस है जिसमें एपिडर्मिस है यह कौन से यह रूट है एड़ इसके अंदर की तरफ के कोटेक्स के अंदर की तरफ अकर हम देखे है यह यह क्या है एक है एंडवडर्मिस endodermis और यहां पर जो xylem है वो अगर हम देखें यहां पर कैसे है यहां पर कितने number में present होगे यहां पर जैसे xylem के ऐसे जो है यह जो है ऐसे कितने है दो या चार bundles होगे तो यहां पर अगर हम देखें डाइकोड root के अगर हम बात करें तो xylem and phloem, यहाँ पर क्या होगा xylem के बीच में, यहाँ पर phloem है, तो यह क्या होगा यहाँ पर phloem, और यह क्या है, यह meta xylem है जो अंदर की तरफ है, और जो बाहर की तरफ होगा, वो कौन सा है, phrodo xylem, photo xylem, तो अगर हम देखें यहाँ पर, तो पित कैसा है, यहाँ पर small and inconspicuous है, तो अगर हम देखें यहाँ पर, तो सबसे पहले 2 और 4 xylem जो हो, किसमें, dicoat root में देखने हों मिलता है, और radial arrangement भी अगर हम देखें, तो यह किसमें, dicoat root में यह, monocod में poly arc condition होता है, मतलब यहाँ पर more than 6 bundles में present होके, तो अगर हम देखें यहाँ पर, तो यह जो है, यह feature किसका है, पहले बत यहाँ पर radial है, radial vascular bundle जो है, stamped होगा नहीं यहाँ पर, root होगा, root में भी अगर हम देखें, 2 और 4 xylem जो है, monocod root में नहीं होता है, इसमें poly arc condition है, correct answer with this, 4th one, I hope you understood the option, thank you and all the झाल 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 झाल